हेलो फ्रेंड्स, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप अपने Computer के Wi-Fi का Password भूल जाते हैं तो अपने Computer के Wi-Fi का Password या Laptop के Wi-Fi के Password को कैसे जानेंगे। होता क्या है कि आप अपने Computer या Laptop में Password तो लगा लेते हैं, लेकिन जब भूल जाते हैं तो उसे देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे, तो उसके लिए आपको एक ट्रिक हम बताएंगे। उस ट्रिक को आप फॉलो करें। इसके बाद बड़ी ही आसानी से आप अपने Computer या Laptop के वायरलेस Wi-Fi के Password को आप जान सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आप सबसे नीचे देख रहे हैं विंडो 10 में सर्च बार में जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। जैसे आप सर्च सी डा-, डालेंगे तो यहाँ पे कंट्रोल पैनल आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल पे जाके ओके करना है। इसके बाद ओके करने के बाद मेन जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो देखना है आपको। तो आपको क्या करना है, स्मॉल आइकन ऊपर जो देख रहे हैं यहाँ पे स्मॉल आइकन, तो इसको सबसे पहले आप लार्ज कर लेंगे। यहाँ इसको लार्ज आप कर लें तो इस तरह से आप जैसे इसको लार्ज करते हैं, लार्ज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर का, तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप नेटवर्क एंड शेयरिंग से पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं internet access type internet connect, connection है यहाँ पे Wi-Fi का, तो इस पे आपको क्या करना है, डबल क्लिक करना है। जैसे आप इस पे डबल क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे है डिटेल है, वायरलेस प्रॉपर्टीज़ है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वायरलेस प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है। जैसे आप वायरलेस प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर दो ऑप्शन है, कनेक्शन एंड सिक्योरिटी। तो आपको क्या करना है, सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। जैसे आप सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नेटवर्क सिक्योरिटी की डॉट डॉट आपको दिखेगा। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे शो कैरेक्टर पे क्लिक करना है। जैसे आप शो कैरेक्टर पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पे जो आपकी Password होगी Wi-Fi की, वायरलेस Wi-Fi की जो Password होगी वो यहाँ पे आपको शो कर देगी, वो Password आपको दिखाई दे देगी। तो इस तरह से आप अपने Computer या Laptop के Password को जान सकते हैं और देख सकते हैं। इसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं अपने Password को। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि ये video ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और इस video को लाइक करें, ताकि इस तरह की और भी video हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।